जमश्कार बच्चो स्वागत है आप समयगा आपके अपने ऑनलाइन संस्थान परिक्षा प्लस में जब से बिहार 7th phase की exam date की घोश्णा होई है ऐसाब वो जब तो exam calendar आया है तब से लगाता आप phone calls और messages की भरमार आगे सर हम दो महिने में कर रही क्या तो आपके इन प्रशनों का जवाब बहुत बहुतरीन content और क्या अब आपको पढ़ना है क्योंकि अब आप देखो को तो exam की जो date आप की है 19-20 अगस्त और 26-27 अगस्त तो आप 26-27 को ज्यादा consider मत करिए consider आप 19-20 को करिए क्योंकि अभी यह नह के चलिए और इस हिसाब से आपके पास जो समय है वो 60 दिन भी नहीं तो अगर इन 60 दिन में paper हो जाता है अभी नया नया syllabus आया है नय syllabus के हिसाब से क्या 60 दिन हमारे लिए परियापत है यह को पहले ही मैं आपको बोलूँगा कि कि किसी भी परिक्षय के तैयारी करने के लिए कम से कम 120 दिन 100 प्रस देज मस्ट होते हैं लेकिन फिर भी आप हमारे पास अगर 60 दिन है तो किस प्रकास से हमें सेलेक्षन लेना है इसको मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो को बहुत इत्मिनान से लाश्ट तक आवसे देखीगा सब कुछ आपके रात के 10 पीम तक यह लगाता सारी ही क्लासेश चलना ही मैं अभी आपको टैम्टेबल हो गरा सब को जब को दिखा दूगा तो आप इत्तने समस्ते रो बाकि क्या किताबे होनी चाहिए कहां से हमें पढ़ना चाहिए साथ दिर हमारे पास चैलेंजिंग है तो अब हम भी हार गोर्ड की किताबे पड़े या फिर हम कोई नोट्स ले या फिर हम कोई मार्केट से किताब लेकिया है सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ बहुत इत्मिनान से सुनिएगा बट ये फ्री क्लासे जो हैं ये आपको एक्सेस कर सकते हो यूट्यूब चैनल पर भी परिक्षा प्लस के और परिक्षा प्लस एप से भी सारी डिटेल में आगे आपको देता हूँ इस फ्री क्लास के बारे में कि कैसे आप यहाँ पर सेलेक्शन लेने के लिए प्लासे को कर सकते हो आते हैं अम लोग जिकर करते हैं कि सब्से पहली बात कि किताबे कौन सी होनी चाहिए नोरस आपकी कौनसे होनी चाहिए तो यह आपका क्या है यह आपका सिलेबस है। और सिलेबस पैटर्ण के हीसस आप से देखा जाए तो अब यहाँ पर इसके लिए, क्या получ नब का तब तक कम से कम 15 दिन 20 दिन और बीच जाएगा मतलब आपके पास कहने को 40 दिन बचेगा और 40 दिन में आप कोई भी किताब पढ़के क्या कर सकते हो सेलेक्शन नहीं ले सकते इस बात को समझेगा उसे पढ़ने में उसे रटने में समय लगता है और सेलेबस पर ये भी बोला गया है चेर्मेन महुद ने बताया है कि जो इसका इसतर होगा वह इतना आसान भी नहीं होगा मतलब जी आपका एक्षा की जाएगी वह आपका एप्लिकेशन हाई लेबल का किया जाएगा तो उन्होंने दिशीदर बोल दिया कि बाकी ये तो क्वालिफाइंग है इंग्लि दूसरा पार्ट जनर्ल वेर्नेस का है तीसरा पार्ट साइंस का है चौथा सोसल साइंस का है पांचवां इंडिनेसर और छट्वां है आपको जग्रॉफिय और एंवर्मेंट कहने का मतलब आपके पास कम से कम 6 किताबी चाहिए तो आपको साथ दिन और छे विषय देखा जाए तैयार करने मतलब एक विषय पे ओन एवरेज दस दिन केवल मिल रहा है और दस दिन में वो पूरी ही विषय आपको पढ़ना है रटना है विवाइस करना और उसका प्रैक्टिस करना है ओन एवरेज और अगर इतना कर लोगी तब ही स बता दूँगा आते हैं हम लोग सारे की एक एक करकर जिकर करते हैं कि यह आपके जो किताबों की लिस्ट है क्या आपको पढ़ना चाहिए तो सबसे पहले हम बात करेंगे मेंटल एविनल्टी या फिर आपकी जो मैट्स और रिजनिंग वाला पार्ट है पहली बात तो बच्चों बता दो कि इसमें आपकी मैट्स और जो रिजनिंग इसमें बहुत हाई लेवल की नहीं आएगी इसमें ऐसा नहीं है कि आपसे एससी वेगरा या बाकी कोई ऐसे ए किताब कौन सी होनी चाहिए तो एक तो मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप आरे सगरवाल आपके पास एक बाल लगाए हूं तो ठीक है वरना सबसे बेटर मैं आपको बोलूँगा कि लास्ट में आभी आपको परिक्षा प्लस की यहाँ पर बुकलेट दिया जा रहा है य ऐसे ख़ु inch बेहर के आधार पर कंटेंट बनाया जाघा रहा है थोड़ा सा पीसेंस रखके और सारी किताबे आपको परिक्षा प्लस की मिलेंगी इसलिए मैं परिक्षा को कंसिडर करके लेकर चल रहा ह jsem कि आपको यह पढ़ना ही पढ़ना है और सबसे अच्छी बात है कि क्योंकि PDF की form में आपको available करा दे जाएगा तो immediately आपको मिलकर तुरंत उसका print करा के आप पढ़ना श्टार्ट कर लोगे आपको 10-15 दिन publication के लिए wait नहीं करना पड़ेगा आपके लिए एक एक सेकेंड बहुत ज़्यादा important हो और एक चीज और समझना केवल क्लास से कुछ नही आजाएगा तो आप आरे सग्रवाल लगो मैं उसको भी आपको ब्लक्रिस पर लगानी चाहिए मैस में तो बिहार बोर्ड के मैस की किताबें पढ़ना नहीं है उनके केवल exercises लगाना है और उनके exercises को आप लगाओ मत उनके exercise को मैं खुद practice कर दूँँगा इसलिए मैं यहाँ पर consider नहीं किया हूँ जरूरी हो सकता है कोशन वहां से एक दो डारेक्ट हो जाए अगर आपके पास इतने time manage हो पाता है कि आप इन किताब आरे सग्रवाल के साथ साथ आप बिहार बोर्ड के सारे exercises लगा पाओ तब तो ठीक है वरना आप कम से कम 6 से लेके 10 तक के आपको बि तो इस हिसाब से अगर आप देखो के तो 15 गुड़े 40 प्रतेक चैप्टर आपके पास कितने है 40 चैप्टर और प्रतेक चैप्टर में कम से कम 20 कोशन है मतलब 800 से 1000 कोशन आपको क्यों उससे प्रेक्टिस करना पड़ेगा इसलिए मैं आपको यह आपको बिहार बोर्ड का है यह कोशन में आपको खुद प्रेक्टिस करवा दूँगा कहां पर आपको ऑनलाइन बे बट अगर आप किताबे पड़ना चाते हो तो ऐसा नहीं कि आप उसी पर डिपेंडेंट रो आप बिहार बोर्ड की किताब लेके आओ और उनसे कोशन कर लो साथ में आप यह करते रो या फिर आप परिक्षा प्रसकी प्रेक्टिस बुक कर लो अगर यह आप नहीं लगाए हो तो आप इसे लगा लो यह मैं ज्यादा बोलूँगा क्योंकि यह आपका एक्दम बिहार बोर्ड के हिसाब से आपका कंटेंट बनाएगे बिल्कुल बेसिक कोशन लखे गए कोई इसा नहीं रखा गया है कि आपको परिषान करें या फिर आपके लिए भी ठीक है दूसरे पर आते हैं जो अप इसके लिए आपको कोई विए ऐसे information लेके, current affairs से information लेके, उसके बाद फिर आपका जो बाकी static part है, सबसे मिला के बहुत बढ़ी अभी में इस किताब को आपका demo भी दिखाऊंगा ये आप इस परिक्षा book plus book के follow करो, सामाने विज्ञान के लिए book list क्या होने चे, सामाने विज्ञान में अगर ज्यादा पूचा जाना है, ठीक है, और इसके लिए, बहुत, lucent भी आप ले सकते हो, लेकि lucent science की बहुत लंदी हो जाएगी, बहुत मोटी हो जाएगी यकीन मालों कि आप बाकी विज्ञे के साथ lucent को खतम नहीं कर पाऊगे, बट अगर आप में efficiency है, solutions के आप पढ़ो वरना आप क्या पढ़ो, वरना आप परिक्षा प्लस के notes पढ़ो, ये करीबर 90 page का, 90 से 100 page में आपका bio भी, आपका physics भी और आपका chemistry भी तीनों ही मिला दिया गया है जैसे मैं आपको अब दिखाता हूँ कि क्या है आपका एक बाद syllabus, अगर मैं ये समाजिक विज्ञान की बाद, science की मैं आपको दिखा देता हूँ, science में क्या है तो science में आपको पढ़ना क्या है, जैसे अगर ये class 6 का syllabus देखोगी, ये class 6 का syllabus है ये उसी का मैंने page निकाला है, syllabus देखोगी तो भोजन कहां से आता है, भोजन में कहां क्या है तंतु से वसल तक, बिविन प्रकार के पदार्थ, मतलब प्रिथक करण, यहाँ पेड़ पहुझे दुनिया, फूलों से ग्यान, जन्तुों से गति या उसमा हो गया, कतियूम समय हो गया, पदाद हो गया, पौधो में, पोशाण हवा आदी यह सारे ही chapter आपको पढ़ने, अब जब आप बिहार बोड की किताबे पढ़ोगे और उसमें 100 पेज के notes से ही आपका maximum चीजे cover हो जाएंगी, 90 से 100 पेज में, सारे fact, इसमें आपके बिहार बोड की भी fact ले ले गए हैं, लोशेंट वगरा कुछ ऐसे किताब उसकी fact ले ले गए हैं, और जो आपकी परिक्षा के लिए, या headmaster से परिक्षा में पूछे जाते हैं, उनके fact आपके इस किताब में संकलित आपको मिल जाएंगे, तो इसलिए अगर आपके पास समय हो तक तो बिहार बोड फॉलो करो, वरना मैं इतना बोलूँगा कि आपको ज्यादा बेटर है कि परिक्षा प्रस की फॉलो कर लो, ये ज्यादा आपको रहेगा, समाजिक विज्ञान के लिए, समाजिक विज्ञान में सबसे बहली बात बताएं, समाजिक विज्ञान देखू, वैसे जो social science होता है, समाजिक व वारतियर अश्रियान दूलर अलग कर दिया, तो विज्ञान को अलग कर दिया, तो आपके पास बचा गया, बचा आपके पास केवल राजवेवस था, और अगर विहार बोड की किताबे आप देखोगे, ये मैं आपको समाजिक विज्ञान की किताब दिखा भी रहा हूं, जैसे ही सामाजिक विज्ञान की किताब देखोगे, तो इसमें अगर आप देखोगे तो जो क्लास 6 के विवित्था की समझ, इसका जो किताब का नाम ही है सामाजिक एवम राजनीतिक विज्ञान, ये उसका नाम ही है, तो अगर आप चैप्टल देखोगे विवित्था की जीवन, लेन देन का बदला, हमारी सरकार, इस्थानिय सरकार, उसके बाद अब क्लास 7 की देखोगे, ये क्लास से समाजिक, आर्थिक, एवं राजनेटिक जीवन आ जाता है, ये पुरा समाजिक विग्यान है, इसमें लोकतंत्र में समानता, राज सरकार, सिक्षा, समाज, मिल तो यहाँ से जो इसका समाजिक विग्यान वहला पार्ट है, इसका मतलब कि उसके लिए क्या है, उसके लिए ये पार्ट है, के वलो रखेए, और ठोला बहुत मिस्लिनियस, तो अगर आपके पास समय है समय तो बैने बोलूगा कि नहीं है तो इससे अच्छ है कि आप इनके कंटेक्स्ट पढ़ लो कि वहां से निकाल के हाला कि मैं इतना आपको सजेस्ट करूंगा कि एक बार एट लीस्ट गो फ्रू हो जाओ ऑवर थोली आप उसे रीड घर के चले जाओ क्योंकि होता क्या है क आपको मैंने भूगोल परेवड में 6-10 लिखा है बाकी आप 6-8 में कवर करोगी तो अपको कम्प्लेट हो जागा 6-7-8 और तीन अगर देखोगे तो कितनी किताबें आपको पढ़नी है तीन क्लासेस की आपको भूगोल की पढ़नी है सामाजिक विज्ञान की पढ़नी है और आपको क्या पढ़नी है गड़ित की पढ़नी है चार विशे को पढ़नी है चार विशे में अगर देखा जए तो चार तीक 12 किताबे हो ही 12 किताबे में प्रतेइक में 10 चैप्टर देखा जाए तो कितने हो गए 120 चैप्टर और प्रतेइक चैप्टर में अगर देखा ज से आपको confirm बता रहा हूं कोई आपको रोक नहीं पाएगा लेकिन केवल पढ़ने से fact आपको नहीं आदोगा केवल पढ़ने से आप उसके practice निकल पाओगे इसके लिए मैं बोलना हूं कि परिक्षप्रस की किताब है जो आपको मैं आप दे रहा हूं यहां से आप चीजों को cover करोगे अगर तो आप उधार क्योंकि वो किताबे जो आपकी notes बनने हैं वो उन्हीं किताबों के आधारित पर हुए आप वहां से आप इबर ओवर फिले से जोड़े और कोई ऐसा काम करता है आप वहां से purchase कर लो मैं इसके लिए स्वैच्छिक है ऐसा नहीं है कि मैं आपको यहां पर कोई business करने होता बच्चों तो एक बात बताओ कि यह सारी ही किताबें आप अगर किताब देखोगे तो कितनी के कम से कम नहीं तो बारा किताबें ठीक है बारा किताबें और यह सारे किसारे आपको मात्र साड़े तीन सो रुपए एक दो तीन चार पांच से साथा नोटस ग्यारा बारा किताबें आपको मात्र कितने सारे किताबों को एक किताब को 500 पाय में वेशता है बहुत आराम से हां ये बात अलग है कि ये जो किताब में आपकी है ये पीडेफ फॉर्मेट में इसलिए रखा गया है कि आप तुरंथ इसको डाउनलोड करो और जाके कहीं सस्ते में प्रिंट करवा लो ताकि आप अगर है न कई बार आपको दिमाग में आता है कि अरे सर ये वीडियो इसलिए बनाया हूं कि आप मेरा कोई ये आप कोई व्यक्तिकत इसमें वो नहीं है फायदा अगर मुझे बिजनस ही करना होता तो मैं पूरा का पूरा बैच निशल क नहीं कर देता यकीन मानू किसी भी संस्ता पे बच्चों आप जाओगे तो आप 1000, 2000, 3000 का और इवन ओफ्राइन कोचिकों में 10-10,000 का बैच है परिक्षा प्लस कम्प्लीट आप पर पे पीछले जाओँ वहां पे भी आप जाओगे तो आपको पूरा क्या मिलेगा बिहार का जो कोस है उसे लगा मिलेगा वहां पे आप व्यू डेमो में जाओगे तो वीडियो में सारी ही वीडियो को क्या कर दिया डेमो में लगा दिया गए कहने का मतलब एक वीडियो भी वहां पे पेड नहीं है ऐसा नहीं कि आपको पे करके फिर आप देखोगे और नहीं आप पर देखना चाहरो तो वह सारे ही एक्षा प्लस यूटूब चैनल पे भ दरवाय जा रहे है सुबह आपका साड़े दस बजे जनल अवियोनेस कराया जा रहे है तो सब कुछ निशुलक और पूरा टॉपिक वाइज बिहार पोड की किताबों से पुरी टीम को अलग से मेनद करने की कोई आप सकता नहीं थी बस यह बात आप समझदार हो यह कोई इसकी इनफॉर्मिशन आप निकाल नहीं पाओगे और लोसेंट में इतना जादा है कि आप उसे कवर अपनी कर पाओगे मग नहीं कर पाओगे और उसे आप अपने निदर क्या कंजूम नहीं कर पाओगे यह वह फ्रैक्ट अपके दीमाब में ज़्यादा दर इस्थाही न या फिर आप परिक्षा प्लस की बूप पड़ो सब कुछ आपको यह से मिल जागा दोनों में से कोई भी कर लो वैसे बिहार बोड तो आप पड़ोई और परिक्षा प्लस आप उसको फैक्ट के रटने को लेगरो इतना मैं आपको बताऊंगा एक बार मैं दिखा देता हूं क जो बच्चे के सोच करनाएं प्रॅशिसर करना है पर पता नी कंटेंट गाइसा हो यह कंटेंट आप देख लो जैसे मैत का ही है तो मैत में बहुत बिधवत तरीके से नंबर सिस्टम से आपका इस पर्टिकुलर इस पेज से मैं आपको गरेंटी पार हो 2-3 कोशन फसे कर क् पिहार के अनिबोर्ड में पूछेगे उनका कलेक्शन आपको परिक्षा प्लस पॉइंट के अंदरगत मिल जाएगा साथ में ही अगर आप देखोगे जैसे यह भारत की अवस्तिती तदा छेत्रफल यह आप देखोगी भूगोल का ऐसे आपको टॉपिक दिया गया है फिर समम्मे के बिधवक्य आपको याद भी रहे भूलो भी ना आपका किया हो जायी आपका कल्यार भी हो जायी इस हिसाब से सारे किताबें है यह नहीं आप जनरलवर्णस की सारे πॉलेटी सारे एक से लेके स्मवाड़ान एक सासी बिढ़क करकर के देजह गये हैं कि आप एक ही इंग्लिस का हो गया सबुकुछ आपको बहुत बेटरीन तरीके से किताबे मिल रही है तो बिस मुझे नहीं लगता है कि बहुत तीन साड़े तीन साड़े तीन सो रुपए तो आप कहीं भी बैट जाते होगे और चाइप पांच लोग बैट के चाय पी लेते होगे अगर आरे सग्रवाल पे रहो और बाकी इन सब अपनी मेहनत से बचना है तो ज्यादा बेटर है कि आप परेक्षापलस के नोट से कर लो रही बात क्लासे की तो क्लासे का टाइम टेबल यहां पर आप देख सकते हैं लाश में आपको बता दू यह सारी ही क्लासे साब को क्या दी जो रही च्यां निश्याक दी जा रही है और सांब को छे बज़े से लेकि रात के दस बजे टक अभी सबसे पहले सुबाब दस बज़े आप जैसी क्लास होती जो जनल साबका टॉपक में यहां इसमें बिहार का जी का पार इंडिया का सम मिलानी कई सबढ़ पर लोगे तो आपको अलग से इंग्लिस पढ़ने के आवसरता नहीं पड़ेगी इसे कल्याण हो जाएगा लेंग्विज में इंग्लिस और हिंदी 6 पे चल रही है अभी इंग्लिस कवर करा जा रहे है फिर हिंदी कवर कराई जाएगी उसके बाद जिग्लिस में खुद कवर करा रहा है उसाथ पीम पे आप जागे प्रेलिश पे देखोगे आप किसी भी टीचर के पढ़ाने का तरीका देखोगे न यकीन मानू मैं इतना गैरेंटी के साथ कह रहा हूँ कि आप कहीं पी पेड़ वैसे कंपेर करोगे उसे कहीं ज आपको चले को साथ करेंगे और यहां पर जाओगे पिहार का रहेगा और यहां पर आप जाओगे को जाओगे यह नोट्स नहीं खरीदना है तो आप वीड़ो एमो पे जाओ वीड़ो भी सारी वीड़ो एक साथ लगी हूँ या आप देखो आराम से पेट करने की जुरोत नहीं है आप मौज करो एक साथ सारा कंटेंट लगा हुआ है बहुत बहुत अच्छे तरीके से तब बच्चों आ आप लोग ठीक है तो एक गंभीरता बना रहे है वालना उसे भी हम फ्री कर सकते थे ती कोई बड़ी बात नहीं थी तीन सो रुपए में हम राजा नहीं हो जाएंगे दूसरी बात आप टेलीग्राम परिक्षा प्लस का टेलीग्राम चैनल आपको जाइन कर लो कहां पे है इसकी जो लिंक है डेस्क्रिप्शन में दी होई है इसका लिंक जो है वो डेस्क्रिप्शन में दी होई है यहां से आप कर लो और तीसरी चीज़ अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो आप इन में से किसी नंबर पर कॉल कर लो आपको सब कुस समझा दिया जाएगा बहुत बेहतर तरीके से लेकिन आप अपने तैयारे करो एक बात समझना क्योंकि teaching vacancy में परिक्षा प्लस लगातार initial courses अभी करवा रही है और पूरा वर्स 2023 में initial courses ही करा रही है तो चाहती है बदले में कि हमें selection मिले एक नाम मिले एक हमारी भी value कि भाई जब बच्चा select हो कहीं उसे पूछे कहां से पढ़ेते तो वो बच्चा कोने कोने जाके बोले कि परिक्षा प्रस से पढ़ेते हो भी initial पढ़ेते वो भी इतनी बेहतरीन content के साथ कि कोई page ने जीसकता इसके लिए मर रहा हूं दोस्तों और कुछ नहीं और मुझे है तो यह नंबर है आप कभी भी call करो आपका call रेसीब होगी और बहुत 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 धन्यवास अभी का बहुत बहुत अभाद